Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के previous year questions all branches. हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक चल रहा है Probability Distributions। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, consider two exponentially distributed random variable x and y having mean of point five. Let z is equal to x plus y and r be correlation coefficient between x and y. If variance of z equal to zero then value of r is, ठीक है। तो सबसे पहले एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूटेड इट मींस जो भी एफ एक्स क्या होता है, लैम्डा ई की power minus lambda x, x greater than equal to zero, zero for x less than zero, ठीक है। इसमें जो मीन आता है वो आएगा वन बाय लैम्डा और जो वेरिएंस आता है वन बाय लैम्डा स्क्वायर, ठीक है। बेसिकली वेरिएंस जो होगा वो मीन का स्क्वायर होगा, ठीक है। तो देखा जाए वेरिएंस ऑफ एक्स आ जाएगा पॉइंट फाइव का स्क्वायर, ठीक है। तो लैम्डा की वैल्यू से टू होगी ना, तो one by two is equal to point five, तो वेरिएंस आएगा पॉइंट टू फाइव और वाई का भी वेरिएंस सेम ही आएगा, ठीक है। अब ये आपस में इंडिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। तो जो वेरिएंस आएगा z का, यानी variance of x plus y, तो ये किसके इक्वल आएगा, वेरिएंस, सॉरी आपस में रिलेटेड है ना, क्योंकि आर इज कोरिलेशन कोएफिशिएंट, ये हमसे पूछा है, ठीक है। तो आएगा variance of y plus two times covariance of x and y, ठीक है। अब हमें बोला है कि z का वेरिएंस जीरो, यानी कि ये जीरो के इक्वल है, ठीक है। ये पॉइंट टू फाइव है, ये भी पॉइंट टू फाइव है, ये हमें पता करना है। इसको हम x लिख लेते हैं या फिर a लिख लेते हैं। तो two a is equal to minus point five, ठीक है। तो a is equal to minus point five divide by two is equal to minus zero point two five, ठीक है। फिर हमें पूछा कोरिलेशन कोएफिशिएंट r, वो होता है covariance of x and y divide by standard deviation of x into standard deviation of y, ठीक है। तो इसका कोवेरियंस आ गया पॉइंट टू फाइव, ठीक है। स्टैंडर्ड डिविएशन कितना आएगा, वेरिएंस का अंडर रूट, ठीक है, पॉइंट टू फाइव का अंडर रूट यानी पॉइंट फाइव है ना। वे देखा जाए इसमें मीन और स्टैंडर्ड डिविएशन सेम आ गए, ठीक है। तो वो है point five into point five, point five into point five, point two five, point two five, point two five cut के वन हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस वन आ जाएगा आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है first moment about origin of binomial distribution. First moment होता है mean, expectation of x. Mean क्या होता है बाइनोमियल में, एन इंटू पी, ठीक है, option A. Next question है suppose that book of 600 pages contain 40 printing mistakes, assume that these error are randomly distributed throughout the book and x the number of error per page has a Poisson distribution. Probability that 10 pages selected at random will be free of error, ठीक है। तो 10 पेजेस हमने सेलेक्ट किए हैं कि फ्री ऑफ एरर, तो 10 पेज में कितने प्रिंटिंग मिस्टेक होने की प्रोबेबिलिटी, मतलब मीन कितना आएगा 10 पेजेस में, कितने एरर हो सकते हैं, तो 600 में 40 हो सकते हैं, एक में चालीस बटा छः सौ, दस पेज में two by three miss printing mistakes हो सकती है, ठीक है। बट हमें चाहिए प्रोबेबिलिटी जीरो एरर की, तो ई की पावर माइनस लैम्डा, लैम्डा की पी के किसके इक्वल होता है, के एरर्स की प्रोबेबिलिटी, ई की पावर माइनस लैम्डा, लैम्डा की power k by k factorial, P zero है ना, लैम्डा की पावर जीरो वही वन, मतलब ई की पावर माइनस लैम्डा ही आ जाएगा, यानी ई की power minus two by three, option C, ठीक है, सीधा सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है shape of the cumulative distributed function of Gaussian distribution is, ठीक है। अब देखो सीडीएफ पूछा है, पीडीएफ कैसे होता है, इस तरीके से, ये तो बेल शेप्ड हो गया पीडीएफ, ये सीडीएफ, सीडीएफ देखो, ठीक है। तो सीडीएफ क्या रिप्रेजेंट करता है, किसी पॉइंट पे पहले का एरिया, ठीक है, उस पॉइंट से पहले पहले का एरिया, तो ऑब्वियसली पूरा एरिया तो वन आएगा, तो इनफाइनाइट जाके तो वन ही होने वाला है, ठीक है। ये कौन सी शेप होगी, एस शेप, ऑप्शन डी, ठीक है। स्ट्रेट लाइन एट 45 डिग्री, तो ऐसी लाइन किसकी होगी, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड की, डिस्ट्रीब्यूशन की, ठीक है। तो क्योंकि यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे आएगा, इसका एरिया कैलकुलेट करेंगे ऐसे जाएगा, बट बाद में वो ऐसे हो जाएगा, ठीक है, हॉरिजॉन्टल लाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, consider a binomial random variable x, if x1, x2 and xn are independent at identically distributed sample from the distribution of x with sum y is equal to summation of, uh, xi from I to n, then distribution of y as n approaches to infinity can be approximated as। देखो क्या है हमारे पास बेसिकली कि x एक रैंडम वेरिएबल बाइनोमियल, मैं इसको थोड़ी सिंप्लीफाई कर लेता हूँ कि x या तो जीरो हो सकता है या वन हो सकता है। हम बहुत सिंपल एग्जांपल कर रहा हूँ कि जीरो या फिर वन, और प्रोबेबिलिटी मान लो मैंने दोनों की one by two, one by two रखी, ठीक है।
अब हमने क्या किया, X one X two X N are sample लिए हमने कि एक्स वन भी मान लो जीरो वन कुछ भी हो सकता है, एक्स टू भी जीरो और वन कुछ भी हो सकता है, एक्स एन भी जीरो वन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। उसको फिर हमने उनका सम लिया और वो आया रैंडम वेरिएबल वाई, ठीक है। तो वाई की डिस्ट्रीब्यूशन कैसी होगी, ठीक है। सबसे पहले ऑप्शन देखो बर्नौली। बर्नौली क्या है, बाइनोमियल में अगर एक ट्रायल हो वो बर्नौली है। तो मतलब अगर मैं, हमने बोला एक बार मैंने कॉइन टॉस किया, ठीक है, तो मैंने बोला कॉइन टॉस किया, या फिर चलो मान लो एक हेड है उसकी प्रोबेबिलिटी होगी, टेल आया उसकी प्रोबेबिलिटी होगी, बस इतना सा, ये बर्नौली है। बाइनोमियल नंबर ऑफ ट्रायल्स एक से ज्यादा, ठीक है। अब इसमें ये तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर देखा जाए एक्स की वैल्यू जीरो वन कुछ भी हो सकती है, ठीक है, जैसे मैंने वाला, तो जो सम हो सकता है मान लो ये एन हो गए, ठीक है, तो सम जीरो भी हो सकता है, सम वन भी हो सकता है, सम टू भी हो सकता है, ठीक है। तो हम देखें कैसे, तो बर्नौली तो पॉसिबल नहीं है ना बाइनोमियल, क्योंकि ऐसा नहीं कि दो ही ऑप्शन है, बहुत सारे ऑप्शन हो सकते हैं, ठीक है। अब नॉर्मल आएगा, ठीक है, इसका आंसर यह है सेंट्रल लिमिट थ्योरम, ये ठीक है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि अगर मान लो इनफाइनाइट रैंडम वेरिएबल है, उन सबका जब हम सम करेंगे, ठीक है, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो इसका मतलब देखो क्या है, सपोज करो कि हमने, हमारे पास जीरो और वन दो ऑप्शन है, ठीक है। अगर मान लो सौ लोग हैं हमारे पास, ठीक है, तो सौ लोगों को एक बार बोल दिया कि एक नंबर लिखो अ, अपने किसी भी चीज पे, तो हर कोई जीरो या वन जीरो वन कुछ भी लिखेगा, ठीक है। तो हमने सब जो भी नंबर उन्हें लिखे सबका सम किया, नोट करके रख लिया, ठीक है। फिर ये चीज हमने बार बार की, बहुत बार की, बहुत बार की, कि सबको बोला कि अब नंबर लिखो, हमने उनसे नंबर लिया, उनका सम किया, ठीक है। अब अगर मैं मानता हूँ कि एन हंड्रेड था, ठीक है, अब हमारा जो सम आ सकता है मिनिमम जीरो मैक्सिमम हंड्रेड, ठीक है। अब सम जीरो कब आएगा, जब सबने जीरो लिखा होगा, ठीक है। सम हंड्रेड कब आएगा, जब सबने वन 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 लिखा होगा, ठीक है। तो अगर हमने ये यही चीज इनफाइनाइट टाइम्स की, ठीक है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे हंड्रेड है, ठीक है, कि इनफाइनाइट बार उनको बोला कि यार वैसे देखा जाए ये भी मतलब बहुत लार्ज, इसी को बोला है कि इनफाइनाइट तक चला जाए, ठीक है। तो चलो ये हमने हंड्रेड थोड़ा समझने के लिए लिखा कि हमने बहुत बार ये ट्रायल किया कि हमने बोला सबका नंबर लिखो और फिर सबका सम किया, हमने नोट करके लिया, ठीक है। अब ये तो सही है कि जीरो प्रो जीरो सम आने की प्रोबेबिलिटी बहुत मिनिमम है कि सबने ही जीरो लिखा है, ठीक है। सिमिलरली हंड्रेड सम आने की प्रोबेबिलिटी भी बहुत कम है, क्योंकि ऐसा पॉसिबल ही नहीं कि सबने ही वन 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 लिखा हो, बहुत कम प्रोबेबिलिटी है। सिमिलरली अगर सम वन आने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी ज्यादा होगी सम के जीरो आने से, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि एक ने लिखा हो बट फिर भी बहुत कम होगी, ठीक है। तो टू आने की थोड़ी सी और ज्यादा हो सकती है, थ्री आने की थोड़ी सी और ज्यादा हो सकती है। तो जब हम इसका ग्राफ बनाएंगे, ठीक है, कि मान लो मैंने हजार ट्रायल किए ऐसे, ठीक है, तब मैंने देखा कि जीरो कितनी बार आया उसकी प्रोबेबिलिटी देख ली, वन कितनी बार सम आया उसकी देख ली, टू थ्री फोर। तो जब हम इसको बनाएंगे इसका ग्राफ, तो ऐसा जरूरी नहीं कि एग्जैक्ट बहुत सिमेट्रिक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बनेगा तो उसके जैसा, ठीक है। हो सकता है कि जो बिल्कुल फिफ्टी सम की हम मीन मान के चलते हैं ना कि मीन, ये मीन फिफ्टी तब आएगा जब दोनों की प्रोबेबिलिटी one by two one by two है, ठीक है। अगर प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम ज्यादा हुई तो हो सकता है कि थोड़ा सा ऐसे भी शिफ्ट सा हो जाए, ठीक है, वो डिपेंड करता है, ठीक है। बट जो अप्रोक्सीमेटेड होगा वो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड ही होगा, ठीक है। जैसे आंसर आएगा इसका डी। अब ये वैसे थोड़ा इस तरीके का बन जाएगा, इस क्वेश्चन थोड़ा अनरिलेटेड है। बेसिकली इसमें हमने क्या किया कि नंबर ऑफ ट्रायल मैंने थाउजेंड कर दिए, प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो थोड़ा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड जैसा बना है, बट थोड़ा इससे लिंक्ड सा नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ ऐसा कि दिखाने के लिए कि जब हमारे ये भी बहुत ज्यादा हो जाएंगे सैंपल तब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी आप थोड़ा पढ़ सकते हो अगर पढ़ना है तो, ठीक है। बाकी मुझे लगता है थोड़ा इसको पढ़े बिना ही थोड़ा सा सोच समझ के हम कर सकते थे, दो ऑप्शन तो हम एलिमिनेट कर ही सकते हैं, ठीक है। और एक्सपोनेंशियल पॉसिबल नहीं है ना, जैसे मान लो एक्सपोनेंशियल तो ऐसा कहता कि इस तरीके से, तो ये पॉसिबल नहीं है ना कि जीरो के आसपास सम होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हो, ठीक है, तो ये गलत हो जाता। तो इसी तरीके से पाँच क्वेश्चन हमारे खत्म होते हैं इस वीडियो के। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो नीचे कमेंट कर सकते हो, और वीडियोस को सीखो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.